दोस्तों, आजकल हम सब बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं, जिसके वजह से सिल्वर की कढ़ाई हो या फिर कोई नॉनस्टिक कुकवेयर हो, हम उसको अवॉइड करके कास्ट आयरन और स्टील पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। लेकिन कास्ट आयरन को कैसे यूज करना है, आज चलिए उस पे जानते हैं। Jay Jagannath, आप सबका स्वागत है मेरी चैनल Jhilly's Spice Box में। दोस्तों, आज चलिए हमारा टॉपिक जो कास्ट आयरन है उसके बारे में आज जानते हैं। मैंने ये कास्ट आयरन जब लिया था उस टाइम अनबॉक्सिंग के टाइम पे ये नहीं सोचा था कि इसके ऊपर कभी एक वीडियो बनाऊंगी। मैंने तो ऐसे कुकिंग के लिए लिया था, लेकिन जब एक बार यूज करके उसको मैंने अंदर रख दिया और आज जब निकाली दोबारा यूज करने के लिए, तब देखा कि इसमें बहुत अच्छे से ये जंक जम गया है, जो रस्ट है वो हो गया है। लेकिन इसको जब मैं क्लीन करने गई उस टाइम लगा कि क्यों ना आप लोगों के साथ भी ये टिप्स मैं शेयर करूं, जो चीज़ मैं आज कास्ट आयरन के साथ करूंगी, क्योंकि लगता है कभी कभी कि आप लोगों को भी इसकी मदद चाहिए। ये जो जंक है ये अंदर नहीं, देखिए बाहर की तरफ भी हो गया है। आप लोग देख सकते हैं हमारा जो कास्ट आयरन का जो नीचे का लेयर है उसमें भी हो गया है, अंदर भी हो गया है। तो आज के वीडियो में इसको कैसे क्लीन करेंगे और कैसे मेंटेन करेंगे जिससे कि हमारा ये जंक दोबारा नहीं होगा, हम उसके बारे में जानेंगे। और इस कास्ट आयरन का कुछ एडवांटेजेस भी हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, जैसे सारे चीज़ों का होता है, उसके बारे में भी कुछ पॉइंट्स बताऊंगी। तो पहले चलिए हम इस जो कास्ट आयरन स्किलेट को क्लीन करते हैं। क्लीन करने के लिए मैंने आज मेरी सिंक में आ गई हूँ और उस पे दोस्तों बस ये इसको जो क्लीन करने के लिए जो नींबू हम निचोड़ते हैं शरबत के लिए या फिर सुबह काढ़ा के लिए, उसमें से एक पीस मैंने लिया और उसको ऐसे मैं रब करूंगी। इतना ध्यान रखिए कि आप अगर जब कुकिंग के टाइम पे कास्ट आयरन में अगर कोई भी एसिड बेस्ड ग्रेवी हो, जैसे कि टमाटर से बना हो या फिर ये नींबू से बना हो, तो उससे क्या होती है, जंक फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है। तो हर कुकिंग के बाद आपका जो कास्ट आयरन है ना, वो सीजनिंग मांगता है, मतलब वो मेंटेनेंस मांगता है। तो उसको कैसे मेंटेन करना है, तो बस ये जंग छुड़ाने के लिए मैं एक बार ये नींबू का यूज कर रही हूँ, लेकिन नींबू के यूज ज़्यादा मत कीजिए। इससे क्या होता है, जो खाने के टाइम में यूज करेंगे तो इससे जो आयरन निकलेगा वो तो खाने में आएगा, लेकिन वॉश करने के टाइम में निकालेंगे तो वो तो सिंक में धुल जाएगा। तो उसीलिए आज जंग ज़्यादा था, उसीलिए हम ऐसे रब कर लेंगे। इस नींबू का भी फेंक देती हूँ और देखिए क्लीन हो गया ना। अब इसमें हम 2 ड्रॉप जो लिक्विड डिटर्जेंट है उसको डालेंगे। आप लिक्विड डिशवॉशर मैंने डाला है, और आप लोग अगर चाहें तो आपके पास जो भी स्क्रब आप यूज करते हैं, विम बार या कुछ भी यूज करते हैं, आप उसमें से भी ऐसे साफ कर सकते हैं। फिर ऐसे हम स्क्रबर लेंगे और उसको ऐसे रब करके अच्छे से, मतलब कोई आप प्रेशर भी लगाने की जरूरत नहीं है, वो आराम से छूट जाएगा। ये देखिए इसको बस इसमें अच्छे से ऐसे क्लीन कर लेना है। इसका जो जंक वाला पार्ट है इसको हमें पूरा निकाल लेना है। अभी अंदर का हमने जैसे रब करके कर रहे हैं वैसे ही हम बाहर का पार्ट करेंगे। कास्ट आयरन जो है ना दोस्तों, ये कभी खराब ही नहीं होता है। सबसे बड़ी बात इसका यही है, प्लस पॉइंट इसका यही है, एडवांटेजेस इसका समझ लीजिए यही है। आप जब अभी खरीदेंगे तो आपका सालों साल पीढ़ी दर पीढ़ी ये चलती है। इसमें कोई केमिकल नहीं होती है, ये नेचुरली बनती है। तो उसी लिए ये कास्ट आयरन जो है, और आप देखेंगे अगर गांव जाते हैं तो आपकी दादी नानी की टाइम का भी कास्ट आयरन का जो पैन है वो एज it is रहता है, बल्कि वो नॉन स्टिक टाइप का बन जाता है। जब कास्ट आयरन को कुछ दिन आप यूज करते करते करेंगे ना, आपको नॉन स्टिक जैसा आपको इसमें फीलिंग्स आएगा, ना खाना जलेगा ना चिपकेगा। और देखिए हमारा कास्ट आयरन का जो स्किलेट है वो कितना सुंदर हो गया, पीछे से भी और अंदर से भी उसका सारा जंक निकल गया। अब चलते हैं इसको हमें कैसे सीजन करना है वही देखेंगे। तो ये जो Procedure है दोस्तों, ये आपको हर कुकिंग के बाद करनी है। जो भी आप उसमें खाना बनाएंगे उसके बाद धोने के बाद आपको कास्ट आयरन की स्किलेट को ऐसे आपको लो फ्लेम पे रखना है और लो फ्लेम पे रख के इसका ना पूरा पानी सुखा देना है। पानी इतना जल्दी सूख रहा है, मत समझिए कि मैंने हाई फ्लेम किया है, मैंने वीडियो बहुत फास्ट कर दिया था उसीलिए। अभी गैस मेरा मतलब पूरा पानी स्किलेट का सूख गया है। पीछे से देखिए बिल्कुल भी रस्ट नहीं है, अंदर का भी नहीं है। अभी हम गैस बंद कर देंगे। पहले गैस बंद करके बस फिर उसमें हम ऑयल डालेंगे। पहले मैं जो ऑयल को ब्रश करने के लिए देखिए एक नैपकिन लिया है, ये मेरा कॉटन का ही नैपकिन है। इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं मैं कैसे फोल्ड की हूँ। और इसका ऐसे चारों किनारों को पकड़ के इसको आप धागे से यहाँ पे टाइट कर दीजिए या फिर ऐसे रबर से इसको टाइट कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये एक पोटली बन जाएगा। इस पोटली का क्या काम है कास्ट आयरन की स्किलेट या पैन में, ये सवाल है मन में। चलिए बताती हूँ। जैसे कि मैं आप लोगों को बताई, हर बार हमारे कास्ट आयरन को मतलब धोने के बाद सीजन करना बहुत जरूरी है। उसमें हमारा ये पोटली काम आएगा। आपके पास जो मलमल का कपड़ा होता है आप उसमें भी कर सकते हैं ये वाला काम। अभी हम इसमें जो ऑयल की बात मैं बता रही थी, अभी हम उसमें दो छोटे चम्मच, मैं तो रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ, लेकिन आप कहीं पे भी देखिए किस मतलब जब इसके साथ जो पैम्पलेट आता है ना उसमें भी देखिए तो उसमें लिखा होता है तिल का तेल। ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ सरसों के तेल को छोड़ के आप कोई भी ऑयल से सीजन कर सकते हैं। तो अभी देखिए दोस्तों, तो आप देख रहे हैं मैं चारों और उसको घिस घिस के मिक्स कर रही हूँ, मतलब स्प्रेड कर रही हूँ। ऐसे हम चारों ओर से ऐसे उसको फैला देंगे, मतलब ये जो ऑयल है इसको हमें चारों ओर करना है। जैसे कि ये हैंडल भी है ना दोस्तों, ये हैंडल में भी हमें लगाना है, क्योंकि जो कास्ट आयरन का जो पूरा पार्ट है वो कास्ट आयरन से ही बना है, तो हैंडल में भी जंक लग सकता है। अभी देखिए पीछे का जो पार्ट है उसको भी हम वैसे ही कर देंगे, वैसे ही जो तेल का जो हमने ये जो कपड़े में जो तेल है उससे ऐसे रब कर देंगे। तो ये वाला जो काम है इसको आपको हर बार करना पड़ेगा, जब भी आप कास्ट आयरन में कुछ भी बनाइए तब जाके आपका कास्ट आयरन पूरा मेंटेन रहेगा और धीरे धीरे उसमें नॉन स्टिक कोटिंग भी बनेगी। और अगर आप ऑयल ऐसे ब्रश नहीं करेंगे तो क्या होगा, आपका कास्ट आयरन में जंक लगना शुरू हो जाएगा। अभी फिर से हम इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल के उसको फिर से हम ऐसे स्प्रेड कर देंगे और बाहर का लेयर नहीं करेंगे, ऐसे अंदर ही हम स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए मैंने अंदर स्प्रेड करने के बाद उसको बस हमें यही होता है कास्ट आयरन का असली सीजनिंग, जो बोलते हैं ना प्रॉपरली सीजन्ड होके कास्ट आयरन आता है, यही है दोस्तों और कुछ नहीं। चारों ओर से मैंने फिर से हैंडल को ऐसे ही कर दिया और चारों ओर अच्छे से ऑयल मैंने स्प्रेड कर दिया। अभी फिर से लो फ्लेम करूंगी और 5 मिनट के लिए मैं ये कास्ट आयरन को गर्म करूंगी, जिससे क्या होगा, ये जो कास्ट आयरन जो ऑयल है वो ऑब्जर्व कर लेगा और इसमें जंक नहीं लगेगा। और जिस टाइम मैं रखूंगी इसको ऐसे नहीं रखना है या अपसाइड डाउन करके नहीं रखना है, इसको जैसे हम तवा रखते हैं सीधा खड़ा करके वैसे रखना है। अब इस पोटली का क्या करें, ये पोटली को आप ऐसे कोई डब्बे में रख लीजिए, जिससे क्या होगा, जब भी आप कास्ट आयरन में कुछ बनाएंगे और धोएंगे, गरम करेंगे, तो सीजन करने के लिए इसी पोटली को आप यूज कीजिए, चाहे ऑयल डालिए ना डालिए, इसमें जो ऑयल है उससे भी अगर आप कास्ट आयरन को ब्रश कर लेंगे, ग्रीस कर लेंगे, तो आपका कास्ट आयरन फिर से सीजन हो जाएगा। तो दोस्तों अभी हमारा कास्ट आयरन तैयार हो गया है। ये देखिए ये खाना बनाने के लिए पूरा तैयार है। तो आप लोग इसके जो कुछ एडवांटेजेस हैं कुछ डिसएडवांटेजेस हैं मैंने लास्ट में इसका दे दिया है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका मिल जाएगा, मैं उसमें भी मेंशन कर दूंगी। आप लोग खाना बनाइए और इसको लाइफ टाइम यूज कीजिए। और हाँ दोस्तों, मैं किसी कास्ट आयरन की ब्रांड की यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ, जैसे कि मैं खुद सीख रही हूँ और मेरी जो एक्सपीरियंस है मैं आप लोगों के साथ वही शेयर कर रही हूँ। और आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आप लोगों को कुछ हेल्पफुल हुई होगी। और आगे को इसके साथ नए रेसिपी देखने के लिए मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।